एकोंकार सकना करता पुरक निर्भो निर्वेर अकार मूरत अजुनी सैभं गुर्परसाद We are presenting this video on a specious occasion of 75 years of independence of India. We proudly presents the development work initiated under Shama Prasad Mukherjir Urban Mission in Harsha Shina Cluster, Amri Sir. Prasad Mukherjir Urban Mission was started at Harsha Shina Block in 2016. Under this mission, 18 villages have been selected for providing urban amenities in rural areas. Sports Complex Harsha Shina Children Park at Palapind मेरा नाम जग्दीर सिंग, मैं यहां रहने बला हूँ और जो हमारे अर्भण मिशन के तैर पार्क बनाओ है वहां हमारे पिंड के बच्चे खेलते हैं और खेल LOOK खुलिया वातवर् öğ एक्टिविटि करते हैं और शाम को यहां सभी बच्चे उथे सहट के लिए और व्मारे पेंड के सभी लोगे खुश है कि ये पार्क बनी है और इसे काफी बच्छों को प्रोसाहित मिला है। मैं दन्यवार काता हूँ रपन मिशन का जो व्मारे पेंड में बनी है पार्क और वसी के तैयत जो उनके सकीम के दवारा बनी है। Research Center कम Training Center established under SPMRM at Village Harshashina to facilitate the marginal farmers with new techniques for agriculture and also provides implements to farmers on custom hire basis. ऐसे जड़ा एक फार्मर सर्विस सेंटर खोले है। जथे बिच आपार किसाना नो जड़ी मशीनरी है और रेंट ते प्रवाइड कार रहे हैं। जड़े फार्मर्स जड़ी मशिनरी नहीं खरीच साकते सी जड़ी प्रोच नहीं सी ओहनों रेंट ते लेके अपनी जड़ी है खेती जड़ी है कार रहे हैं शामा प्रशाद मुखर जी रूर्व अर्बन मिशन तया इते एक गौर्वर्मन्न कम्यूनिटी कैनिंग सेंटर भी ताकि वो अपना करेल उपदर ते काम स्टाड करके स्वय निर्बर हो सकते। जिसका हमारे गाओं को बहुत फदा हुआ है। हमारे गाओं में शामा प्रशाद मुखर जी स्कीम के इतायत बहुत अच्छे काम हुए हैं। जोटी से लेकर गाओं बगा तक बहुत अच्छी क्वाल्टी की सडक मनी है। और मारे गाओं में आर सी सी की गलियां और इंटरलोकिंग की गलियां का बहुत अच्छा काम हुआ है। और जो लाइटे हैं सोलर लाइटे हैं वो भी लगी हैं गाओं में उनका गाओं को बहुत फैदा है। अगर दूसरी लाइट ना भी आए तो रात को लोगों को सहर करने का और बच्चे जवान बुड़े अवरते हैं सब सहर करती हैं और बहुत अच्छी फीलिंग आती है। गाओं गाओं ही लगता है ऐसे लगता है जैसे शेयर में फिर रहे हैं आप।